Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। हर बार की तरह ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। प्रिय विद्यार्थियों, magnet brains पर बने रहो। magnet brains hindi की मैं बात करूं तो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की online school education 100% free provide करता है। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज भी हैं आपके लिए, वो भी 100% फ्री। इतना ही नहीं, अब आ गई हैं magnet brains की बुक्स और ई बुक्स, जिनमें है अनगिनत MCQs, sample papers, previous year question papers, NCERT solutions, जो करेंगे आपको परीक्षाओं में बहुत हेल्प। और साथ ही साथ हर एक जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा होगी, कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा, उसको भी क्रैक करने में आपकी पूरी पूरी हेल्प करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, देखो लिंक दी है, आप स्वयं यह पता लगा पाओगे और आप स्वयं कहोगे कि हाँ, ये है आपके लिए बहुत अधिक इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो बुक्स हैं वो गागर में सागर है, अर्थात बहुत कम है। ऐसा नहीं है कि बहुत सारा कंटेंट हो और अब क्या पढ़ें कैसे पढ़ें, सिलेक्टेड कंटेंट दिया है वहां पर जो आपको हेल्प करेगा ही करेगा। चलो तो आप चलते हैं इस वीडियो की तरफ। हमने अपनी अभिव्यक्ति और माध्यम का पार्ट 12 शुरू कर दिया है। नाम है kaise banta hai radio natak। रेडियो नाटक बनने के पीछे कौन-कौन से तत्व हैं जो उसको बहुत अच्छी कसावट के साथ उसको बनाए रखने के लिए आवश्यक है, या ऐसा कौन सा अनिवार्य तत्व है जो मुख्य भूमिका निभाता है या विशेष भूमिका निभाता है। ये हमने सब कुछ जान लिया। बता सकते हो कौन सा तत्व या कौन सी ऐसी बात है, कौन सा प्रमुख घटक है जो रेडियो नाटक में विशेष भूमिका निभाता है? उत्तर मिला ध्वनि। तो बहुत बढ़िया, क्योंकि साउंड के माध्यम या ध्वनि का ही वो माध्यम है जिसके सहारे रेडियो नाटक कानों तक पहुंचता है, क्योंकि रेडियो नाटक है श्रव्य माध्यम। तो चलते हैं इसी चैप्टर के कंप्लीट चैप्टर रिवीजन पर, जिसमें हम जानेंगे एक और बहुत अच्छे तरीके से, एक और बार हम जानेंगे कि आखिर रेडियो नाटक बनता कैसे है और साथ ही साथ इसमें निहित कुछ प्रश्नों की भी हम चर्चा करेंगे। तो मैं आपसे यही कहूंगी बेटा कि शुरू से लेकर अंत तक बने रहना मेरे साथ, ताकि आप समझ पाओ। जिसने यदि प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं या स्किप कर दिए हैं वो इसको अच्छे से देखना, स्किप मत करना, क्योंकि ये तो है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन जिसमें पूरा पूरा आपको डिस्क्रिप्शन तो मिलेगा, साथ ही साथ प्रश्नों की भी जानकारी दी जाएगी। तो सबसे पहले हम ये जान लेंगे कि हम इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, क्या जानने वाले हैं। तो सबसे पहले देखो, रेडियो नाटक की परंपरा कब से शुरुआत हुआ, कब से इसका ये परंपरा में आया और ये इतना अहम कैसे बना, क्यों, क्या अन्य साधन नहीं थे, यही कुछ तो जानेंगे। साथ ही साथ सिनेमा, रंगमंच और रेडियो नाटक समानता और अंतर, इन सब में क्या-क्या समानताएं हैं, क्या अंतर है, वो भी हम देखेंगे।
साथ ही साथ रेडियो नाटक में ध्वनि संकेतों की महत्ता आ गई, वही बात जिसकी हम अभी बात कर रहे थे कि इसमें ध्वनि संकेतों की विशेष महत्ता रहती है, विशेष महत्व रहता है, क्योंकि ये है श्रव्य माध्यम और सुनकर ही सब कुछ अनुमान लगाया जा सकता है। रेडियो नाटक की अवधि और पात्र, कितनी समय सीमा होनी चाहिए, कितने पात्र होना चाहिए जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से उस नाटक को निभा सके और जो श्रोता जन तक बहुत आसानी से और सही से समझ में भी आए और पहुंच भी सके। ठीक, तो देखो अब नेमीचंद जैन जी ने बहुत अच्छी बात कही है कि कितना भी हम रेडियो नाटक की प्रशंसा करें, या उन्होंने अपनी बात में बताया है कि यह एक कष्टदायक सच्चाई है, ठीक है, यह एक कष्टदायक सच्चाई है कि एक स्वतंत्र साहित्यिक विधा के रूप में रेडियो नाटक हिंदी में अभी तक कोई जगह नहीं बता पाया है। अर्थात ये एक सच्चाई ही है, हमें ये एक्सेप्ट करना ही होगा, ग्रहण करना ही होगा कि कितनी भी हम रेडियो नाटक की बात कर लें, लेकिन उतनी वो महत्वपूर्ण जगह तो नहीं बना पाया है। हाँ, जब पहले मनोरंजन के साधन नहीं थे तब भी कुछ लोगों के पास ही रेडियो उपलब्ध होता था, क्योंकि जिनके पास जैसे दादी की कहानियां सुन ली, नानी की कहानियां सुन ली, तो ये भी मनोरंजन का साधन था। कहानी मौखिक रूप से बहुत लोकप्रिय रही। फिर आया धीरे धीरे रेडियो नाटक, तो उन्होंने यही लिखा है कि एक कष्टदायक सच्चाई है कि एक स्वतंत्र साहित्यिक विधा के रूप में रेडियो नाटक हिंदी में अभी तक कोई जगह नहीं बना पाया है। यदि स्वतंत्र साहित्यिक विधा की हम बात करें तो उसका अपना स्वयं का अस्तित्व है। जब भी रेडियो नाटक की बात की जाएगी ना, फिल्म भी आ जाएगा, रंगमंच भी आ जाएगा, उसके साथ साथ रेडियो भी आ जाएगा, लेकिन अपने आप में स्वतंत्रता से उसका कोई भी नाम अभी तक नहीं बन पाया है, अर्थात उसकी पहचान नहीं बन पाई है। आज से कुछ दशक पहले एक जमाना ऐसा भी था जब दुनिया में ना तो टेलीविजन्स थे, ना कंप्यूटर्स थे, ना सिनेमा हॉल थे और ना ही थिएटर थे। ऐसी स्थिति में रेडियो ही वो साधन था जो मनोरंजन का इकलौता साधन था, और ऐसा नहीं है कि बहुत महंगा भी था, काफी कम खर्च का था। अब ऐसे समय में घर बैठे मनोरंजन का जो सबसे साधन सुंदर था वो रेडियो था। खबरें भी आती थी, ज्ञानवर्धक कार्यक्रम भी होते थे, खेल से जुड़ी बहुत सारी जो खेलों के बारे में प्रसारण भी होता था। साथ ही साथ एफएम चैनलों की तरह गीत संगीत की भरमार रहती थी। एफएम चैनल के बारे में सुना होगा आपने, ठीक है, रेडियो मिर्ची के बारे में सुना होगा आपने। तो कुछ ऐसे चैनल्स हैं जहां पर बहुत अच्छे से प्रस्तुति दी जाती है और लोग सुनते भी हैं। टीवी धारावाहिकों और टेली फिल्मों की कमी को पूरा करते थे रेडियो पर आने वाले नाटक। अब बात हो रही है रेडियो नाटक की, जो आ, कुछ लोगों के पास तथाकथित समाज में कुछ लोगों के घर टेलीविजन हुआ करते थे, लेकिन रेडियो का फिर भी उतना हो चुका था कि वो सस्ता साधन था, तो हर एक के हाथ में देखा जाता था। फिर एक छोटा सा वॉकमैन टाइप का एक रेडियो आ गया था। वॉकमैन मतलब जिसको चलते फिरते आराम से इस तरह का एंटीना भी लगा रहता था। हमने भी ये यूज किया था, मतलब हमारे घर में था, तो इसको कहीं भी लेकर चल सकते हैं और उसको सुन सकते हैं। तो बड़ा, जब इतने बड़े रेडियो से, इतना बड़ा एक रेडियो था, उसमें पकड़ने का भी रहता था, ऐसा स्पीकर टाइप रहता था, ठीक है, कुछ बटन्स रहती थी, कुछ इस तरह की, ठीक है। तो अब उसके स्थान पर यदि छोटा आ गया तो बड़ा मजा आया सबको, बड़ी खुशी हुई कि वाह अब इतना छोटा रेडियो भी है। तो वॉकमैन भी चलता था जिसमें सब कुछ सब कुछ आता था खेल से संबंधित, और जो एफएम चैनल है उन पर गाने माने मनोरंजन के बहुत सारे कार्यक्रमों का प्रसारण होता था। हिंदी साहित्य के तमाम बड़े नाम साहित्य रचना के साथ साथ रेडियो स्टेशन के लिए नाटक भी लिखते थे, ठीक है। जो साहित्य के लिए रचना करते थे रचनाकार, उन्होंने रेडियो के लिए नाटक भी लिखे और उस समय ये बड़े सम्मान की बात मानी जाती थी। हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं के नाट्य आंदोलन के विकास में रेडियो नाटक की अहम भूमिका रही है। अब यहाँ पर हम यदि बात करें नेमीचंद जैन जी की, कि उन्होंने कहा था कि अभी तक कोई खास जगह नहीं बना पाया है रेडियो, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी एक ने जो बात कह दी बस वही पुख्ता है। कई लोगों के अपने अपने मत हैं कि देखो यहाँ पर लिखा है ना, हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं के नाट्य आंदोलन के विकास में रेडियो नाटक की अहम भूमिका रही है। रेडियो ने अपनी अच्छी खासी पहचान बना ली है। क्या आपने कभी रेडियो का इस्तेमाल किया? क्या आपके हाथ में कभी रेडियो आया? बताना मुझे। हिंदी के कई नाटक जो बाद में मंच पर भी बेहद कामयाब रहे, मूलतः रेडियो के लिए लिखे गए थे। धर्मवीर भारती द्वारा कृत अंधा युग और मोहन राकेश का आषाढ़ का एक दिन इनके श्रेष्ठ उदाहरण हैं। अब यदि हम इस बात पर ध्यान दें कि रेडियो नाटक लिखे कैसे जाते हैं, तो सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो नाटक में भी चरित्र होते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं, पात्र होते हैं, उन चरित्रों के आपसी संवाद भी होते हैं और इन्हीं संवादों के जरिए आगे बढ़ती है कहानी। रेडियो नाटक है, ऐसा नहीं कि कोई एक ही व्यक्ति बोल देगा। हाँ, कहानी को जैसे नीलेश तिवारी द्वारा कहानी का प्रसारण आपने सुना होगा, सुना है कभी? कहानी अनकही सी, कुछ ऐसे ऐसी ऐसी नाटक या नाटक की बात नहीं, कहानी की यदि हम बात करें तो उसमें कहानियों को इतने भावनात्मक तरीके से सुनाया जाता है कि यदि कोई डरावना दृश्य है ना, तो अंधेरे कमरे में लाइट ऑफ करके हम वो सुन नहीं सकते हैं। सोचो, सिर्फ श्रव्य माध्यम है, फिर भी वो इतनी जीवंतता के साथ सुनाया जाता है कि डर लगने लगता है।
हाँ, कि दरवाज़ा खुलते ही अचानक चौकीदार ने सीटी बजाई और बड़े ही मतलब रोमांचित तरीके से, बड़े ही भावना प्रधान तरीके से जब प्रस्तुतिकरण किया जाता है तो सच उसमें ऐसा लगता है कि सच में सब कुछ आसपास घटित हो रहा है। ये कला है, ये आर्ट है। तो रेडियो की जो सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो सिर्फ श्रव्य माध्यम है, सिर्फ सुना जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी उसने एक अच्छी पहचान बनाकर रखी है। सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो नाटक में विजुअल्स अर्थात दृश्य नहीं होते हैं, सिर्फ श्रव्य माध्यम है। यही सबसे बड़ा अंतर है रेडियो नाटक तथा सिनेमा या रंगमंच के माध्यम में। रेडियो पूरी तरह से श्रव्य माध्यम है, सिर्फ सुनने वाला माध्यम है, इसलिए रेडियो नाटक का लेखन सिनेमा और रंगमंच के लेखन से थोड़ा भिन्न होता है और थोड़ा मुश्किल भी। आपको सब कुछ संवाद और ध्वनि के प्रभाव के माध्यम से ही संप्रेषित करना होता है, क्योंकि जो दिया है उसको सिर्फ साउंड के माध्यम से प्रस्तुत करेंगे। ठीक, यदि किसी, जैसे यहाँ आपकी सहायता के लिए ना मंच सज्जा होती है, ना वस्त्र सज्जा होती है, ना ही चेहरे की भावभंगिमाएं दिखाई देती हैं कि पात्र दुखी है, हंस रहा है या गुस्से में है। यहाँ सब कुछ ध्वनियों या संवादों के माध्यम से ही प्रस्तुत किया जाता है और उन्हीं के माध्यम से रेडियो नाटक को प्रभावी बनाया जाता है। और ऐसा नहीं है कि ऐसे अकेले कैसे होगा जब दिखाई नहीं दे रहा है। बहुत नाटक सफल हुए हैं, कुछ ऐसे इतने सफल हुए हैं कि उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनी। अभी देखा था ना हमने धर्म भारती जी द्वारा अंधा युग, वरना बाकी सब वैसा ही है। एक कहानी, कहानी का वही ढांचा, शुरुआत, मध्य, अंत। इसे यूं भी कह सकते हैं कि परिचय, द्वंद्व और समाधान। बस ये सब होगा आवाज के माध्यम से। कहानी की विस्तृत जानकारी आपको कथा लेखन और नाट्य लेखन के अध्यायों से मिल ही गई होगी। ठीक है, अब जैसे कि किस तरह से कहानी और नाटक में अंतर होता है, या फिर रंगमंच पर जो नाटक प्रस्तुत किया जाता है और रेडियो नाटक में क्या अंतर होता है, ये अब हम समझ गए हैं। ठीक, अब आती है कि कहानी चुनने की, कि कहानी आपकी मौलिक हो चाहे किसी और स्रोत से ली हो, उसमें निम्न बातों का ध्यान तो जरूर रखना होगा। अर्थात जो भी रेडियो नाटक के लिए कहानी सिलेक्ट की गई है उसमें ये बातें हैं बहुत महत्वपूर्ण, इन बातों का रखना है ख्याल, ताकि उन बातों के माध्यम से हम रेडियो नाटक को बहुत अच्छे से प्रस्तुत कर सकें। क्लियर? तो देखते हैं कौन-कौन सी कहानी ऐसी ना हो जो पूरी तरह से एक्शन अर्थात हरकत पर निर्भर करती हो। मतलब जो एक्शन या आ, मतलब जो क्रिया है या हरकत, रेडियो नाटक की कहानी में ये ध्यान रखना होता है कि उसमें एक्शन सीन कम हो, ठीक है, संवाद ज्यादा हो क्योंकि सुना जा रहा है। संवाद ज्यादा होने का मतलब ये नहीं कि बहुत ज्यादा हो, सीमित हो, सफिशिएंट हो, ठीक, लेकिन अधिक क्रियात्मक दृश्य ना हो, क्योंकि वहां पर आप कैसे दिखाओगे, दिखाओगे तो है नहीं, सिर्फ सुनकर पता लगेगा। क्योंकि रेडियो पर बहुत ज्यादा एक्शन सुनाना उबाऊ सा हो जाता है कि अब ये वहां जा रहा है, अब इसने हाथ में छड़ी उठाई, अब धीरे धीरे चल रहा है, सामने उसको कुछ दिख गया, वो वहां बैठने वाला है, अब वो वहां खड़ा हो गया, तो ये बोरिंग सा लगने लगता है, उबाऊ सा लगने लगता है। तो ध्यान ये रखना है कि जो अधिक जिसमें एक्शन वाले सीन हो उस कहानी को रेडियो नाटक में ना लिया जाए। जैसे मान लीजिए कि आपकी पूरी कहानी का आधार पीछा करना है, ठीक, सिर्फ पीछा ही करना है, तो इस तरह से नहीं। अब अपराधी अपराध करके भाग रहा है, पुलिस उसके पीछे लगी है और बीच बीच में दिलचस्प नाटकीय घटनाएं घटती हैं। अब सिनेमा में इसे बड़ी खूबसूरती से पेश किया जा सकता है क्योंकि वहां दिख रहा है, सब कुछ है, सीन है, मंच सज्जा है, वेशभूषा है, भाव भंगिमाएं हैं, एक्सप्रेशन है, सब कुछ दिखाई दे रहा है, लेकिन रेडियो नाटक में नहीं दिखाई दे रहा है। अब सिनेमा में इसे बड़ी खूबसूरती से पेश किया जा सकता है, लेकिन रेडियो में यह कथानक शायद अपना पूरा असर बनाने में कामयाब ना हो, क्योंकि वह कितना बताएंगे कि अब वो भाग रहा है, अभी भी भागता ही जा रहा है, अब उसका पीछा करने ही वाला है, लेकिन और तेज भाग गए, कितनी बार हम कहेंगे। अब वहां पर तो दिख रहा है तो बोरिंग नहीं होगा, लेकिन इसमें तो सुनाना पड़ेगा तो वो बोरिंग हो जाएगा, इसलिए ऐसे दृश्य से बचना है। सिर्फ आवाजों की मदद से आप अपराधी और पुलिस की भागदौड़ से पैदा होने वाले रोमांच का सृजन नहीं कर पाएंगे। या मान लीजिए आपकी कहानी क्रिकेट या फुटबॉल जैसे खेल के इर्द गिर्द बनी हुई है, अब इस पर अच्छा सिनेमा तो बन सकता है, लेकिन रेडियो नाटक नहीं बन पाएगा, क्योंकि उसमें तो दृश्य चलते हैं ना। कैच किया तो अब बार बार करो करोगी, उसने बॉल आई, अब वो तो कमेंट्री टाइप हो जाएगी, तो फिर कितनी बार सुनेगा कि बॉल फेंकी गई और कैच किया गया या बॉल हाथ से छूट गई और बाल बाल बचे, ये कितनी बार कहेंगे, ठीक है। तो ये एक सीन या रेडियो पर नहीं दिखाया जा सकता, ये टेलीविजन या रंगमंच पर दिखाया जा सकते हैं, लेकिन ये नाटक रेडियो पर नहीं प्रसारित सही से हो पाएगा, सफल हो पाएगा, क्योंकि इसमें क्रियात्मक एक्शन सीन ज्यादा है। इसलिए कहानी का चुनाव अपने माध्यम को समझते हुए करना होगा। दूसरी बात, आमतौर पर रेडियो नाटक की अवधि 15 मिनट से 30 मिनट की होती है। जैसे उसके दो उदाहरण श्रव्य माध्यम में नाटक या वार्ता जैसे कार्यक्रमों के लिए मनुष्य की एकाग्रता की अवधि 15 से 30 मिनट होती है। तो बस उस एकाग्र, उस कंसंट्रेशन को ध्यान में रखकर नाटक के सीन्स या दृश्य को बनाना चाहिए कि इतने समय तक कोई भी श्रोता बहुत ध्यानपूर्वक सुन सकता है।
दूसरा, सिनेमा या नाटक में दर्शक अपने घरों से बाहर निकलकर किसी अन्य सार्वजनिक स्थान पर एकाकृत एक, एकत्रित होते हैं। इसका मतलब वो इन आयोजनों के लिए एक प्रयास करते हैं और अनजाने लोगों के एक समूह का हिस्सा बनकर प्रेक्षागृह में बैठते हैं, हॉल में बैठते हैं। अंग्रेजी में इन्हें कैप्टिव ऑडियंस कहते हैं, अर्थात एक स्थान पर कैद किए गए दर्शक। तो वो तो हो गया क्योंकि अब बैठ रहे हैं। जैसे सिनेमा हॉल की बात करें, एक हॉल में बैठ जाते हैं, हॉल को कहते हैं प्रेक्षागृह, ठीक है। तो उसमें बैठ गए हैं कि यहीं आपको ये दृश्य देखना है, तो वो तो बैठ गए, अब वो तो देखेंगे। लेकिन अब क्या आप रेडियो नाटक के लिए इस तरह का कोई प्रेक्षागृह बनवा सकते हैं? नहीं, क्योंकि इसमें जरूरी नहीं है, दिख तो है नहीं रहा है, सुना जा सकता है। तो जबकि टीवी या रेडियो ऐसे माध्यम है कि आमतौर पर इंसान अपने घर में अपनी मर्जी से इन यंत्रों पर आ रहे कार्यक्रम को देखता या सुनता है। मर्जी होगी तो सुनेगा, जहां समझ में आएगा वहां पर रेडियो को उठाकर ले जाएगा, ठीक है, और वहां पर सुन लेगा। सिनेमा घर या नाटक गृह में बैठा दर्शक थोड़ा बोर हो जाएगा, लेकिन आसानी से उठकर जाएगा नहीं। अब जब आ ही गए हैं नाटक देखने या सिनेमा देखने, तो अब सिनेमा की तो बात अलग है भाई, टिकट दी है तो पूरा तो देखेंगे, ये भी एक माइंड में आ जाता है। दूसरा, नाटक रंगमंच पर चल रहा है तो अब आ गए हैं तो चलो पूरा तो देख लें, अब क्या हुआ, तो वो आसानी से छोड़कर नहीं जाएंगे। लेकिन रेडियो की यदि हम बात करें तो घर पर बैठकर रेडियो सुनने वाला श्रोता मन उचटते ही किसी और स्टेशन पर तुरंत लगा देता है, ठीक है, सुई घुमा देता है और उसका ध्यान कहीं और भी भटक सकता है। इसलिए अमूमन रेडियो नाटक की अवधि छोटी होती है और अगर आपकी कहानी लंबी है तो फिर वह एक धारावाहिक के रूप में पेश की जा सकती है जिसकी हर कड़ी 15 या 30 मिनट की हो सकती है, ठीक है। उसको पार्ट में डिवाइड कर दिया जाए कि पहली कड़ी, दूसरी कड़ी, इस तरह से। या एक बात और समझना होगा कि रेडियो पर निश्चित समय पर निश्चित कार्यक्रम आते हैं, इसलिए उनकी अवधि भी निश्चित होती है, 15 मिनट, 30 मिनट, 45 मिनट, 60 मिनट वगैरह वगैरह। अब क्योंकि आपके रेडियो नाटक की अवधि सीमित है तो फिर अपने आप ही पात्रों की संख्या भी सीमित ही होगी। इसलिए जब भी रेडियो नाटक की बात पूछी जाए या उस आपसे प्रश्न किया जाए कि रेडियो नाटक में पात्रों की संख्या कितनी होना चाहिए, यदि ऑप्शन आ गया ज्यादा, बहुत ज्यादा, बहुत कम या सीमित, तो सीमित पर टिक करना, यदि सीमित नहीं आया तो बहुत कम पर टिक करना, ठीक है। क्योंकि श्रोता सिर्फ आवाज के सहारे चरित्रों को याद रख पाता है। ऐसी स्थिति में रेडियो नाटक में यदि बहुत ज्यादा किरदारों को ले लिया तो वो आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा ना कि किसने कौन से डायलॉग बोले, और वो पूरा मतलब खिचड़ी बन जाएगी, हौच पौच हो जाएगा, ठीक है, और वो समझ नहीं पाएगा।
और अगर संख्याओं की बात करें तो हम इस प्रकार कर सकते हैं कि 15 मिनट की अवधि वाले रेडियो नाटक में पात्रों की अधिकतम संख्या 5-6 होगी, बस, उससे ज्यादा नहीं। यदि 15 मिनट का नाटक है उसमें ज्यादा पात्र यदि ला दिए तो वो पूरे अपने आप में हौच-पौच हो जाएगा, ठीक है, समझ में नहीं आ पाएगा कि किसका किसने क्या संवाद बोला और या क्या प्ले करना चाहता है या क्या वो अपनी भूमिका अदा करना चाहता है संवादों के माध्यम से। 30-40 मिनट की अवधि में नाटक 8 से 12 चल सकते हैं। अगर एक घंटे या उससे ज्यादा अवधि का नाटक है तो 15 से 20 पात्रों की संख्या हो सकती है कि कोई आ गया या किसी का आ, मतलब नाटक में उसकी भूमिका गई तो उसको अब उसको आना ही नहीं तो कोई दूसरा पात्र आ जाएगा, ठीक। पात्रों की संख्या में दो संकेत और उपरोक्त बात कही गई, एक संख्या अंदाजा है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इतना ही होगा, ये अनुमान है कि 15 से 20 यदि एक घंटे से अधिक का नाटक है तो 15-20 हो सकते हैं, 15 से कम भी हो सकते हैं, 13-14 भी हो सकते हैं, या फिर जैसे मान लो बाजार का दृश्य है या कहीं जा रहे हैं या मेले का दृश्य है तो उसमें यूं ही संख्या बढ़ाई भी जा सकती है, ठीक। अब बात करते हैं कि संख्या बहुत ज्यादा बढ़ाई तो जैसा पहले ही कहा था कि श्रोता के लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है कि दूसरे हमें इन संख्याओं की बात कर रहे हैं तो प्रमुख सहायक भूमिकाओं की संख्या है। मेन जो रहेंगे वो सिर्फ 2 या 4 व्यक्ति ही रहते हैं, उनके साइड रोल प्ले करने वालों की संख्या लगभग इस तरह की हो सकती है। छोटे मोटे किरदारों की गिनती इसमें नहीं की गई है, मतलब फेरी वालों की एक आवाज या पोस्टमैन का संवाद या न्यायालय में जज का सिर्फ ऑर्डर ऑर्डर कहना आदि। तो ऐसी संख्याएं और अधिक हो सकती हैं जो सिर्फ थोड़े से समय के लिए आएगी, तो उनको इस काउंटिंग में शामिल नहीं किया है। अब हम देखते हैं कि जब भी रेडियो नाटक की कहानी का चुनाव करें हमें तीन बातों का खास तौर से ध्यान रखना है कि कहानी सिर्फ घटना प्रधान ना हो। यदि घटना प्रधान रहेगी तो वही बात होगी ना, अभी अभी हमने देखा कि अधिक एक्शन रोल होंगे, ठीक है, सीन होंगे, तो उसमें रेडियो में प्रस्तुत करने में परेशानी होगी। क्यों? क्योंकि हर बात को बोलकर सुनाना होगा, क्योंकि ये सिर्फ ध्वनि या साउंड के माध्यम से ही चलेगा, क्योंकि रेडियो नाटक है श्रव्य माध्यम, ठीक। तो उसकी अवधि बहुत ज्यादा ना हो, धारावाहिक की बात अलग है और पात्रों की संख्या सीमित हो। अब आती है बारी रेडियो नाटक लिखने की। जैसा कि हमने पहले भी जिक्र किया था कि मंच का नाट्य लेख, फिल्म की पटकथा और रेडियो नाटक में काफी समानता है, लेकिन ध्यान ये रखना है कि रेडियो नाटक में सीमित समय अवधि होगी, सीमित पात्र होंगे और अधिक एक्शंस वाले सीन नहीं होंगे। सबसे बड़ा फर्क यही है कि इसमें दृश्य गायब है, उसका निर्माण भी ध्वनि प्रभाव और संवादों के जरिए ही करना होगा। और यह भी देखना है कि जो ध्वनि प्रभाव हो संगीत भी शामिल है। सन्नाटे का दृश्य बताया या नदी के किनारे का दृश्य बताया तो उसमें जो साउंड्स या ध्वनि आएगी उसी के माध्यम से श्रोता समझ पाएंगे।
ठीक है, और अपनी बात को बेहतर ढंग से समझने के उदाहरण की मदद भी लेते हैं कि मान लीजिए इस प्रकार का दृश्य कि रात का समय है, जंगल में तीन बच्चे हैं और भटक गए हैं, तो क्या होगा? जैसे कि राम, श्याम और मोहन तीन बच्चे हैं और घनघोर जंगल है, सन्नाटा छाया हुआ है और तीनों भटक गए हैं। अब उस रेडियो नाटक में किस तरह का संवाद लिखा जाएगा? ठीक, ये दृश्य इसी तरह चलेगा। आपने गौर किया होगा शुरू में हमने अंक के दृश्य की जगह कट या हिस्सा लिखा है। दरअसल रेडियो नाटक में दृश्य नहीं होता, इसलिए उसकी बजाय अंग्रेजी शब्द कट लिखने की परिपाटी है, चलन है। और साथ ही साथ अलग दृश्यों का हिस्सा को अपने तरीके से दर्शा सकते हैं। और हम ये भी देख सकते हैं कि जो भी दृश्य रहेंगे वो दृश्य नहीं कहेंगे क्योंकि दिखाई नहीं देगा। जो भी आ, सीन तो कहेंगे भाई, दृश्य भी कहेंगे क्योंकि दिखाई नहीं लेकिन सुनाई तो देगा, दृश्य तो होंगे। उसमें यह ध्यान रखना है कि अधिक सबसे बड़ा अंतर रेडियो नाटक और मंच, रंगमंच पर नाटक में यही अंतर है कि वहां पर सीन दिखाई देते हैं, यहां पर सिर्फ संवादों के माध्यम से। अब जैसे जंगल में तीन बच्चे हैं, अंधेरी रात है, सन्नाटा हो गया है, तीनों बच्चे डरे हुए हैं, तो ये बात श्रोता को मालूम हो गई। अब श्याम अपने अगले संवाद में इतनी रात हो गई, अर्थात स्थान, समय, जंगल, रात, इस तरह से हम बता सकते हैं। अगर हमें समय और ज्यादा स्पष्ट करना है तो श्याम का संवाद कुछ इस प्रकार हो सकता था कि रात के बारह बज गए हैं और घर में अम्मा बाबू परेशान होंगे और हम लोग अभी तक यहीं भटक रहे हैं, मोहन सब कुछ तेरे कारण हुआ है और ऊपर से डर भी रहे हैं। तात्पर्य है कि हम संवादों के द्वारा दृश्य का देश काल स्थापित कर सकते हैं, बस शर्त यह है कि वो स्वाभाविक होना चाहिए, जबरदस्ती ऐसा नहीं कि भाई ठूस दिया है उसमें। ठीक, अब जैसे रा, रात के बारह बजे मुझे डर लग रहा है, जैसे साफ दिखाई देता है कि मात्र सूचना देने के अंदाज में संवाद लिखा गया है कि भाई ये कहा गया है कि जो श्रोता है उसको समझ में आ जाए कि रात बढ़, मतलब आधी रात हो चुकी है और चारों तरफ सन्नाटा है और कुछ ऐसी साए साए करके हवा की आवाज़ आ रही है, कहीं उल्लू बोलने की आवाज़ आ रही है, तो कहीं से खतरनाक सी ध्वनि आ रही है, तो ऐसे में बच्चे डर रहे हैं, कांप रहे हैं और अचानक से एक पक्षी तेज उड़कर उनके साइड से निकल जाता है तो बच्चा चीख उठेगा, हाँ लगेगा जैसे उसकी जान ही चली जाए। ठीक है, तो ये सिर्फ इसलिए बताया है कि सब कुछ साउंड इतना क्लियर हो कि बहुत अच्छे से श्रोता को समझ में आए। ठीक है, अब जैसे तीनों कहीं से वापस आ रहे थे, मोहन ने सुझाव दिया कि जंगल से होकर जाने वाला रास्ता छोटा है, अर्थात तीनों ने जल्दी घर पहुंचने की ललक में वो राह पटक पकड़ ली और रास्ते से भटक गए। राम, श्याम और मोहन तीन मित्र हैं, जंगल में रास्ता भटक गए हैं। मोहन ने कहा था कि भाई देखो यदि हम वहां से जाएंगे तो घर दूर पड़ेगा, रास्ता लंबा है, चलो मैं बताता हूं तुम एक शॉर्टकट। तो वहां से गए और वो तो भटक गए। और इससे हमें यह भी पता चलता है कि सबसे ज्यादा डरा हुआ राम है, क्योंकि वो बात बात पर यही कह रहा है कि देख मैंने कहा था ना इधर से मत चल, अब फंस गए ना, अब घर कब पहुंचेंगे, घर में मम्मी भी इंतजार कर रही होगी।
और आ, साथ ही साथ श्याम डरा तो श्याम भी है, लेकिन फिर भी वो अपने डर को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है। और सबसे बेफिक्र है मोहन, जिसने रास्ता सुझाया है। रेडियो नाटक में पात्रों संबंधी तमाम जानकारी हमें संवादों के माध्यम से मिलती है। नाम, आपसी संबंध, चारित्रिक विशेषताएं, ये सभी हमें संवादों द्वारा उजागर करना होता है। भाषा पर भी विशेष ध्यान रखना होगा, जो वो पढ़ा लिखा है कि अनपढ़, शहर का है या गांव का, ठीक है, या फिर किसी विशेष क्षेत्र का है, वो उसके संवादों से ये पता चल जाएगा कि किसके द्वारा कौन सा डायलॉग बोला जा रहा है, इससे उसकी आइडेंटिफिकेशन हो जाएगी और उस तरह से निर्धारित हो जाएगी। ठीक, एक व्यक्ति अपनी पत्नी से अलग ढंग से बात करेगा। जैसे यदि एक ही व्यक्ति की हम बात करें कि कैसे हम पता लगाएंगे भैया डायलॉग के माध्यम से कि ये गांव का है, ये शहर का है, ये अपनी पत्नी से बात कर रहा है, तो मान लो मैं हूं, तो मैं, मेरा जो तरीका है आपसे स्टूडेंट से बात करने का तरीका ये रहेगा। यदि मैं अपने बड़ों से बात करूंगी तो उनसे भी इसी तरह सम्मानपूर्वक बात किया जाएगा। यदि मैं अपने मित्रों से बात करूं तो वो कुछ अलग ही तरीका होगा, ठीक है, अरे बस यार तू कब ये जे ये दो, दो फलाना ढिमका। तो एक ही व्यक्ति तरह तरह से संवाद करता है और उसके संवादों में अंतर भी आता है, ठीक, यही बताया है। अब है कि फिल्म और मंच के लिए लिखे गए संवादों पर भी लागू होता है, लेकिन रेडियो क्योंकि मूलतः संवाद प्रधान माध्यम है, इसलिए यहाँ इसका खास ध्यान रखना होता है कि संवाद किस तरह के बोले जाएं ताकि श्रोता आसानी से समझ सके। अब है संवाद से संबंधित एक तथ्य और है और विशेषकर रेडियो नाटक पर लागू होता है, क्योंकि रेडियो में कौन किससे बात कर रहा है हम नहीं देख पाते, ठीक है, इसलिए संवाद जिस चरित्र को संबोधित करता है उसका नाम लेना जरूरी होता है, खासतौर पर जब दृश्यों में दो अधिक पात्र हों, दो से अधिक पात्र हों। इसके अलावा रेडियो नाटक में कई बार कोई पात्र विशेष जब कोई हरकत, कोई एक्शन करता है तो उसे भी संवाद का हिस्सा बना दिया जाता है। कैसा? जैसे मान लो अब घूमने जा रहा हूं मैं, सुबह सुबह मेरी आदत है मैं सैर करने जाता हूँ और आज तो लगता है बहुत ज़्यादा ही थक गया हूँ, क्या करूँ। अब यदि मंच पर चल रहा होगा नाटक तो वो ये सब बोलेगा नहीं, वो आएगा और ऐसा लगेगा कि ओ, थक गया हूँ और आराम से बैठ जाएगा। लेकिन यदि रेडियो नाटक की बात है तो वो उसमें बोलना पड़ेगा कि मैं थक गया हूँ, हाँ कहीं कुर्सी दिख जाए तो मैं बैठ जाता हूँ, चलो वो रखी है कुर्सी मैं बैठ जाता हूँ। तो ये सब बताना पड़ेगा संवाद के माध्यम से। अब हम चलते हैं कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। दृश्य श्रव्य माध्यमों की तुलना में श्रव्य माध्यम की क्या सीमाएं हैं, इन सीमाओं को किस तरह पूरा किया जा सकता है।
तो इस प्रकार है कि कौन कौन सी सीमाएं हैं और किस तरह से पूरा किया जा सकता है। दृश्य श्रव्य माध्यम में हम नाटक को अपनी आंखों से देख भी सकते हैं और पात्रों के संवादों को सुन भी सकते हैं, किंतु श्रव्य माध्यम में हम केवल सुन ही सकते हैं, इसमें देख नहीं सकते हैं। दृश्य माध्यम में हम पात्रों के हाव भाव देखकर उनकी दशा का अनुमान लगा सकते हैं, किंतु श्रव्य माध्यम में नहीं दिखाई दे रहा है। उनके जो भी संवाद है हम सिर्फ उनको सुनकर ही अनुमान लगा सकते हैं। दृश्य श्रव्य माध्यम में मनचला पात्रों के वस्त्रों की शोभा, उनके सौंदर्य को देख सकते हैं कि किस तरह का परिधान पहना हुआ है। लेकिन यदि रेडियो नाटक या श्रव्य माध्यम की हम बात करें तो सिर्फ हम ये अनुमान लगाएंगे कि कोई किसान है, कोई आ, काम करने वाली बाई है, या फिर कोई बच्चे हैं, कोई गरीब बच्चा है। हामिद की बात करें, हामिद की बात करें, ईदगाह की बात करें, तो हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि बेचारा गरीब बालक है, पुराने से कपड़े पहने होंगे, ईद का इतना बड़ा त्यौहार है, सभी नए नए कपड़े पहनकर नई नई टोपियां लगाकर मेले के लिए जा रहे हैं। लेकिन हामिद बेचारा, उसके माता पिता तो है नहीं, दादी के साथ रहता है और वो पुराने वस्त्रों में जा रहा है। तो अब उसके कपड़ों का हम अंदाजा लगाएंगे, ठीक है। तो दृश्य श्रव्य माध्यम में किसी भी दृश्य तथा वातावरण को देखकर आनंद उठा सकते हैं, किंतु श्रव्य माध्यम में जो भी स्थिति है, जैसे मान लो पत्ते की आवाज है या रात का दृश्य है, तो वो कैसे पता चलेगा? साउंड से, ध्वनि से ही पता चल पाएगा और हम इस तरह से सिर्फ कल्पना कर पाएंगे। कल्पना होगी, उसी के माध्यम से हम ये जान पाएंगे कि क्या है। जंगल का दृश्य प्रस्तुत करना हो तो जंगली जानवरों की आवाज, डरावना संगीत, इस तरह से प्रस्तुत किया जाएगा कि समझ में आ जाए कि कोई डरावना दृश्य है। आपने सुना होगा कुछ कहानी आती है, कही बातें कुछ अनकही सी, या फिर आ, कुछ कहानियों को, दृश्यों को, आ, मतलब सीन को बताया जाता है, तो उसमें हाव भाव जो एक्सप्रेशंस दिए जाते हैं वो इस तरह के रहते हैं कि सामने वालों की आंखों के सामने दृश्य ना होते हुए भी इमेज क्लियर हो जाती है। ये है रेडियो नाटक की विशेषता। दृश्य माध्यम में श्रव्य माध्यम की तुलना में वातावरण की सृष्टि पात्रों के संवादों से सीखी जाती है। समय की सूचना और पात्रों के चरित्र का उद्घाटन भी संवादों के माध्यम से ही होता है। श्रव्य माध्यम की इन सीमाओं को ध्वनि माध्यम से ही पूरा किया जा सकता है। जो भी श्रव्य माध्यम में दृश्य चल रहे हैं उन्हें सिर्फ और सिर्फ संवादों के माध्यम से ही या ध्वनि के माध्यम से ही पूरा कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि कुछ दृश्य दिए गए हैं, इनको किस तरह से हम रेडियो नाटक में प्रस्तुत कर पाएंगे, दिखाना है। जैसे घनी अंधेरी रात, सुबह का समय, बच्चों की खुशी, नदी का किनारा और वर्षा का दिन। अब इनको रेडियो नाटक में कैसे बताओगे? घनी अंधेरी रात बोलना पड़ेगा कि कुछ संवाद ऐसे लिखने होंगे।
जैसे सन्नाटा, विसिल, चौकीदार की सीटी की आवाज, बात बात पर ठक ठक ठक, उसके डंडे पटकने की आवाज, ठीक है। सुबह का समय चिड़ियों या पक्षियों का चहचहाना, मुर्गे का बोलना, यह आ जाएगा। बच्चों की खुशी तो तरह तरह की खिलखिलाती किलकारियों की आवाज समझ में आ जाएगा। नदी का किनारा, नदी के किनारे में ये समझ में आएगा ना कि बिल्कुल शांत माहौल है और साथ ही साथ जो लहरें हैं वो किनारे से टकरा कर वापस जा रही हैं, तो वो साउंड जो रहेगा वो, और साथ ही साथ पक्षियों का कलरव भी सुनाई देगा, ठीक। वर्षा का दिन, बारिश की आवाज और साथ ही साथ कुछ संवाद भी। बाहर जा रहे हो, छाता लेकर जाना, हाँ हाँ लगता है आज तो वर्षा रुकने का नाम ही नहीं ले रही। क्लियर हो जाएगा कि घनघोर बारिश हो रही है, ठीक है। वही यहां पर लिखा हुआ है कि घनी अंधेरी रात, साय साय की आवाज, बीच बीच में चौकीदार की सीटी, लाठी की आवाज, जागते रहो का स्वर। किसी का स्वर, इतनी घनी रात है, हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा, तो समझ में आएगा कि कितनी घनघोर रात्रि है। सुबह का समय, चिड़ियों के चहचहाने की आवाज, मुर्गे की बांग और प्रभाती गीतों की आवाज। बच्चों की खुशी, बच्चों के शोर गुल का स्वर, किलकारियां और मिलीजुली हंसी की ध्वनियां। नदी का किनारा, किनारे से टकराती हुई लहरें और हवा का स्वर, पक्षियों का कलरव। वर्षा का दिन यदि कहें तो लगातार वर्षा होने की आवाज, किसी का किसी को कहना कि बाहर छतरी लेकर जाना, और दूसरा स्वर कि आज वर्षा लगता है रुकने का नाम ही नहीं ले रही है, ठीक है, तो ये क्लियर हो जाएगा। एक और प्रश्न है कि रेडियो नाटक लेखन का प्रारूप बनाइए और अपनी पुस्तक की किसी कहानी से एक अंश को रेडियो नाटक में परिवर्तित कीजिए। अब यहाँ पर सबसे प्रसिद्ध कहानी आती है मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा रचित ईदगाह, जिसमें हामिद चिमटा लेकर आया था, दादी को याद है? हाँ, उसी कहानी को हम लेते हैं। तो बहुत सारे बच्चों का शोर, मिलीजुली आवाजें, पदचाप का स्वर, दरवाजा खटखटाने की आवाज, ये देना होगा रेडियो नाटक में, ये सब कुछ तब जाकर पता चल पाएगा। जैसे कुछ बच्चे आए, दरवाजा खटखटाया, हामिद चलो मेले चलते हैं, ठीक है। हामिद, ओ हामिद मेले नहीं चलना है क्या? दूर से आती हुई आवाज, आ रहा हूं रुकना जरा। अब तेज, दादी रुको हामिद, जोर से, क्या है दादी? धीरे से, मेले में ध्यान से चलना, और बस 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 मुझे पता है, फिर भी बेटा अपना ख्याल रखना और गंदी चीजें ना खाना, ठीक है। इस तरह से वो बोल देगी। बाजार से बाहर से बच्चों का शोर तीव्र हो जाता है और दरवाजा खोलने की आवाज, हामिद चलो आ गया हूं, और धीरे धीरे शोर कम होता है, पदचाप भी धीरे हो जाते हैं, मतलब बच्चे वहां से जा चुके हैं। और ये सीन आवाज के माध्यम से समझ में आ जाएगा कि बच्चे आए और अब वो वहां से चले गए। तो ध्वनि प्रमुख माध्यम होती है।
सो प्यारे विद्यार्थियों, इसी तरह से हर एक पार्ट को मैं आपके सामने लेकर आती रहूंगी, समझाती रहूंगी। और मैं एक और बात कहती हूं कि यदि किसी भी तरह के वीडियो में या किसी भी चैप्टर में आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं आपके उत्तर ज़रूर दूंगी, क्योंकि हम हैं आपके लिए। Magnet brains Hindi medium कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप सभी विद्यार्थियों को 100% फ्री प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ यस, मैंने कहा ना कि magnet brains की बुक्स और ई बुक्स आ गई हैं, जिनमें है MCQs, sample papers, PYQs, NCERT solution, सब कुछ है जो आपको हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने में आपकी हेल्प करेंगे। तो बने रहो हमारे साथ, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। स्वस्थ रहना, खुश रहना, bye bye, thank you so much.